Welcome to Speed Mathematics. <clears throat> आज हम आप सबों को मिलाने वाले हैं लेटेस्ट रिजल्ट जो सीपीओ में हुआ है अभी। कई दिनों से आप फेसबुक पर भी देख रहे होंगे, बहुत बच्चों का हुआ है। मैं जितने बच्चों का हुआ है रिजल्ट उन सभी का एक एक करके आपको सभी से मुलाकात करवाता रहूँगा इन वीडियो के माध्यम से। ये बहुत आ, इस आपदा के घड़ी में भी अगर हमारे इंस्टीट्यूशन से रिजल्ट हो रहा है तो बहुत खुशी की बात है। आप सभी को भी आ, ये जितने बच्चों का रिजल्ट हुआ है उन सबसे आपको रूबरू करवाएंगे और इससे आपको मनोबल मिलेगा, बल मिलेगा, मानसिक बल मिलेगा, जिससे कि आपका रिजल्ट आपका खुद का मेहनत करने में आपको बहुत मदद मिलेगा। मैं आज आपको मिलवाने जा रहा हूँ एक रिजल्ट जो पहला रिजल्ट है जो दिल्ली पुलिस में हुआ है इनका। वो शायद पूरे मैं बता रही थी जैसा कि बाकी तो उनसे ही पूछूंगा कि रिजल्ट उनका कैसा रहा है, लेकिन दिल्ली पुलिस में रिजल्ट लाना सीपीओ के थ्रू मैटर करता है। ये उनका बहुत संघर्ष रहा है, उन संघर्ष को आपके सामने आज रूबरू करवाएंगे। देखिए, मैं पहले डिस्कस कर देना चाहता हूँ, ये मेरे इंस्टीट्यूशन में सत्रह के करीब में आए थे, सॉरी अट्ठारह में, अट्ठारह में पढ़ रही थी और अट्ठारह में एक फ़ोटो था क्लासरूम का, उसमें वो थी, शायद आपको नज़र आ रहा होगा, ये मोना कुमारी हैं। ये फ़ोटो उसी समय का लिया हुआ है जब टेस्ट वगैरह संडे टेस्ट होता था तो उसमें ये पार्टिसिपेट किया करती थी और उसी समय समय का ये फ़ोटो है। आज मैं अभी जब रिजल्ट हुआ है तो ये मैं फ़ोटो ढूंढ कर लाया आज, और विशेष मैं बातें उनको बुलाकर करूंगा। तो मैं आप सबों के सामने बुलाना चाह रहा हूँ मोना कुमारी, ज़रा आइए इधर। बहुत बहुत बधाई मोना आपको, मेरे तरफ से एक छोटा सा उपहार। देखिए नज़र इधर से आएगा शायद, हाँ ठीक है, thank you मोना। ठीक है, इसको मैं इधर रखिए, उस हाँ जरा सब धर लीजिए। तो उपस्थित हैं मोना कुमारी, कभी क्लासरूम में उस बेंच पर बैठा करती थी और आज हमारे सामने है।
जी सर।
आ, कैसा फील हो रहा है आपको मोना?
फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले तो अ, बहुत बहुत आभार शशि सर का, अ, क्योंकि अ, Gaya में ऐसा माहौल अ, सभी जगह पे नहीं मिल पाता है।
हाँ।
अ, भले स्टूडेंट्स के पास क्षमता होती है, अ, पर उनको निखारने का काम तो इंस्टीट्यूशन से ही मिलता है और शशि सर उस चीज़ के लिए बहुत बहुत ही ज़्यादा ये करते हैं। और यहाँ से <laughs> यहाँ तक का सफ़र काफ़ी काफ़ी मतलब रहा जो सारे स्टूडेंट्स ये झेलते हैं और हम भी किए हैं और बाकी लोग को हतोत्साहित किया जाता है बाकी स्टूडेंट्स की।
अच्छा मोना, ये एग्जैक्टली मैं अभी कंफ्यूज हुआ कि अट्ठारह में आप आई थी या फिर अठारह में पढ़ रही थी या सत्रह से ही आप यहाँ पर कंटिन्यू हैं?
स- सर नूतन नगर का बैच था। नूतन नगर में सत्रह अठारह के करीब था।
हाँ। अच्छा अच्छा। सत्रह मतलब सत्रह के एंड शायद रहा होगा, ठीक है।
हाँ सत्रह अठारह था और उन्नीस का सिलेक्शन।
चूँकि अठारह में आप टेस्ट दे रही होंगी, चूँकि अठारह का ही ये फोटो है, ठीक है, तो अठारह में टेस्ट दे रहे होंगे आप, इसका मतलब कि सत्रह के करीब में कुछ पढ़ाई शुरू की होंगी।
जी सर जी सर जी सर। जी सर हम्म।
बड़ा खराब समय आपके सामने रहा, 2019 का लॉकडाउन रहा, बल्कि आपके सामने नहीं बहुत बच्चों के सामने रहा।
जी सर।
तो आप किस तरह से ये तमाम परिस्थितियाँ रहीं, सबसे पहले ये बताइए आपकी जितने भी कठिनाइयाँ आपके सामने रहा है तो वो किस तरह से उसको ली आप, और बच्चे किस तरह से लेना चाहिए सभी बच्चों को?
सभी बच्चे स्टूडेंट लाइफ में कठिनाइयों को बहुत अ, अच्छे तरीके से निभाते हैं, लेकिन हाँ कुछ लोग हतोत्साहित हो जाते हैं, पर कुछ लोगों के पास होता है कि नहीं अ, जैसे कि हम जब सुबह सुबह उठते थे तो <laughs> मम्मी पापा का अ, चेहरा देख के ही अ, उत्साह बढ़ जाता था कि नहीं करना है। अब ये जो लॉकडाउन है तो लॉकडाउन के वजह से ये थोड़ी ना है कि पढ़ाई बंद करेंगे। हाँ घर में सीमित है तो अच्छा है ना, ज़्यादा टाइम देंगे, आने जाने का समय खराब हुआ, मार्केट नहीं जाए गए, और ऐसे है कि घर में हम पूरा दिन घर में पढ़ाई करते रहे, और तो इस चीज़ को प्लस पॉइंट लिए सर हम।
अच्छा, आपके सामने आपके समय में भी बहुत सारे बच्चे आते थे, किन्हीं का नाम जो, जो कि आपके क्लास में आप जब क्लास कर रही होती थी तो आते थे, जो कोई सीनियर छात्र जो इस तरह से आप आ जाइए।
यस सर। हम हम लोग जब मैं सबसे ज़्यादा तो स्मृति दी अ, जब आई थी और इस- ऐसा ही टेस्ट था सर, स्मृति दी आई ना तो बहुत अच्छा लगा, क्योंकि आप बाकी सब लड़कों को देखते हैं, अ, उज्जवल भैया हो गए या फिर स, ये अभिषेक भैया थे, अनुराग भैया थे, तो इन लोग सबको देखते थे तो अच्छा लगता था, लेकिन स्मृति दी को देखे तो थोड़ा अच्छा लगा कि नहीं कोई लड़की वहाँ स्टेज पे खड़ी है और लीड कर रही है, तो उस चीज़ से मनोबल बढ़ता है सर।
हाँ। हम्म। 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 बिल्कुल, जैसे बहुत फ़र्क पड़ता है यदि एक छात्रा रिजल्ट देती हैं उन वो उससे बहुत लोग प्रभावित होते हैं, बहुत लोगों का घर घर के गार्जियन भी बहुत ज़्यादा दिन तक बच्चों को समय देते हैं, लड़कों को, और लड़कियों को थोड़ा सा बाउंडेड कर देते हैं कि आपको इतना ही समय है, इतने समय के बाद आपको नहीं पढ़ना है, नहीं, आपको रिजल्ट देना होगा, प्रेशर हो जाता है। तो जितने गार्जियन अभिभावक अगर सुन रहे हैं और देख रहे होंगे तो मैं उनसे पूरा विश्वास दिलाता हूं आपको कि अपने बच्चियों को समय दें, बेहतर करेंगे, इसका विश्वास रखें आप। अ, मोना, ये था कि यहाँ जब पढ़ने आई तो माहौल कैसा था पढ़ाई लिखाई का यहाँ पर, उसके बारे में कुछ डिस्कस करें आप, जो आप महसूस किए।
सर सब सबसे पहले जब मतलब प्रिपरेशन प्रिपरेशन स्टार्ट करना था तो कुछ पता ही नहीं था कि क्या करे, किधर जाए, किस चीज़ का तैयारी करे, कुछ समझ ही में नहीं आता था, क्योंकि मेरा अ, पढ़ाई का जो बैकग्राउंड रहा, गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाई किए हैं ना, कोई सीबीएसई बोर्ड और ये वो नहीं, बिहार बोर्ड था मेरा।
हाँ। हम्म, हम्म, अच्छा। अरे
और मेरे पापा मम्मी इतने एबल थे कि हम लोगों का पढ़ाई अच्छे से किए, बाकी चीज़ों पर ध्यान नहीं दिए।
हाँ।
और बात रहा एक लड़की के रूप में, तो हम लोगों को यही बताया जाता था कि हाँ ट्वेल्थ पास कर ली या फिर ग्रेजुएशन भी कर ली तब शादी का आएगा टाइम ये वो।
हम्म,
तो उन सब चीज़ से माँ बाप माहौल दिए। फिर ट्यूशन में आए, Speed Mathematics में ज्वाइन किए, तो वहाँ पर भी बैठे थे तो कुछ दिमाग में नहीं आया था सर कि हमको कुछ बनना है ये वो।
हाँ हाँ। अच्छा, आप क्लास में आती होंगी तो भीड़ रहता होगा, फिर कई बार लगता होगा कि इतना भीड़ में हमारा रिजल्ट क्या है मतलब।
यस सर, यस सर, हम हाँ हम बहुत किनारे बैठ जाते थे, पर जब सर बताते थे ना कि ये स्टूडेंट थे, इन्होंने ये किया, ये थे, ये किए, तो उस सब चीज़ मतलब सुन सुन कर इतना अच्छा लगता था कि नहीं करना चाहिए। और शुरुआत तो कॉन्फिडेंस का वहीं से हुआ सर, क्लास में आने के बाद ही।
अच्छा, ये भी बताइए मोना कि आ, नहीं नहीं पहले तो ये कंटिन्यू कीजिए, कुछ बता रही थी आप, हम ही बीच में टोक देते हैं।
जी सर। तो फिर अ, ट्यूशन में, फिर ट्यूशन का सबसे ज़्यादा अच्छा माहौल था कि हर संडे टेस्ट होता रहता था, कभी ये Doubt क्लास देते थे सर, तो उस सब चीज़ में भाग लिया करते थे।
हम्म,
और अ, जो भी चैप्टर हुआ तो चैप्टर से टेस्ट, तो ये सब चीज़ से बहुत अच्छा लगता था।
हम्म।
और कभी-कभी टॉप भी कर जाते थे तो सर सर प्रोत्साहन देते थे तो और अच्छा लगता था। तो वहीं से दिमाग में आया कि नहीं कुछ करना है, अब लड़की हैं तो क्या नहीं करेंगे, करेंगे ही।
आपके बैच के बहुत सारे छात्रों का रिजल्ट हुआ है, जहाँ तक मैं देख रहा देख रहा था एक दिन डायरी में कि आप लोग सब पता है, आप सबों का डायरी है, उसमें जब भी सिलेक्ट होती हैं आप तो मैं उसमें टिक आउट करते रहता हूँ कि इसका इनका इसमें रिजल्ट हुआ है अभी, इनका इसमें रिजल्ट हुआ है अभी। तो बड़ा ये रहता था कहाँ किस हद तक जगह मैटर नहीं करता। बहुत हर बार क्लास में हम बोला करते थे कि मैटर नहीं करता जगह, मैटर करता है जज्बा आपका। तो आप जो भी बच्चे बाहर जाकर प्लान करते हैं और ये Gaya में रहकर सोचते हैं कि तैयारी नहीं होगा, उनके लिए क्या संदेश है, आप ज़रा उनको बताएं।
जी सर। आ, मेरे मेरे साथ खुद अ, जब पढ़ने का स्टा, पढ़ाई स्टार्ट हुआ तो मेरे माँ बाप नहीं थे सर कि बाहर पढ़ा सकते थे, उतने एबल नहीं थे सर।
अच्छा,
और तो हम लोग यहीं पे, तो किन्हीं किन्हीं ने बताया Speed Mathematics चले जाओ, मैथ अच्छा करवाते हैं, तो यहाँ पर आए। फिर उसके बाद निशांत सर के बारे में सुने कि निशांत सर इंग्लिश के लिए बहुत अच्छे हैं, तो फिर वहाँ पर गए, फिर वही निशांत सर और <laughs> speed mathematics, speed mathematics Nishant sir.
हाँ, चलिए बहुत अच्छा है। आ, तो सफलता के बाद देखिए जो घबराहट, अच्छा ऐसा भी होता होगा ना कि अभी तक कितने एग्ज़ाम दिए आप मोना, क्या क्या एग्ज़ाम दिए जरा सा काउंट करवाइए, और किस किस में रिजल्ट हुआ है SSC में?
S S S C S S C SSC का ही प्रिपरेशन किए सर, और SSC का ही एग्ज़ाम दिए।
हम्म, हम्म।
और सर उसके पीछे एक रीजन ये भी था कि अ, उसका फॉर्म भरने में फीमेल को जीरो रुपया लगता था।
सरकार भी बहुत उपकार कर रही है लड़कियों पे, फॉर्म नहीं भरने में पैसा नहीं लग रहा है, वाह।
जी सर। Bank का फॉर्म नहीं भरवाते थे पापा की बहुत पैसा लग जाता था सर।
अच्छा, कभी ऐसा नहीं लगा कि Bank में ज़्यादा आसानी से हम कर पाएंगे, ऐसा कुछ?
नहीं सर, माइंडसेट ही था शुरू से ही SSC के बारे में।
अच्छा, कहीं ऐसा तो नहीं कि स्पीड में आने के बाद माइंड को एकदम ये कर दिया, वॉश कर दिया गया था?
जी सर, वो भी प्रभावित किया गया है, ये Speed Mathematics में आने के बाद वो प्रभाव पड़ा है।
हाँ, क्योंकि बहुत बच्चों का शिकायत भी है, मैं जहाँ तक बता दूं, अगर आप लोग भी ऐसा महसूस करते होंगे तो बहुत बच्चे आकर बोलते हैं कि सर आप मतलब हमेशा से SSC को क्यों टारगेट करते हो? मैं इसलिए करता हूं क्योंकि सबसे पहली बात तो ये है कि अगर SSC का करेंगे तो बहुत सारा सिलेबस, उसका Maths का जो लेवल है उस लेवल के Maths के अनुसार से बहुत सारे एग्जाम्स के सिलेबस कवर होते हैं। दूसरी बात की ये भी है बैंकिंग का, तो बैंकिंग का ग्रेजुएशन होने के बाद ही आप करेंगे। वैसे जिनको बहुत अच्छे जॉब चाहिए वो ग्रेजुएशन के बाद ही हैं, लेकिन बहुत बच्चा M T S, C H S L भी करके जिस आ, पर, आ, बेहतर करते हैं आप, और फिर आप एक आ, कोई सी एच एस एल में है तो फिर सी जी एल ज्वाइन करते हैं। बहुत बच्चे ऐसे हैं मेरे पास से। खैर विशेष बात तो क्लास में करते हैं, आज मोना से बात कर रहे हैं। आ, आप सिलेक्शन जब हुआ, सबसे पहले रिजल्ट आया तो उस दिन कैसा माहौल था? चूँकि आप बात की थी तो बता रही थी, बड़ा खुश थे थे घर पे सभी लोग, उस माहौल को कैसा महसूस किए आप बताइए, क्योंकि उसके पहले तो हमेशा से केवल रिजल्ट दे रही थी, शायद पीटी में सब में रिजल्ट हुआ था। हाँ बताइए नहीं आपकी पीटी में किस किस में रिजल्ट हुआ था आपका?
जी सर। सर सीजीएल, सीएचएसएल में भी हुआ है मेरा, एमटीएस में भी हुआ है, पीटी रिजल्ट, और सीजीएल भी हुआ है सर।
हम्म, पीटी का सबका। ये कैमा प्रयास था आपका ये सीपीओ के लिए?
सीपीओ मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था सर।
फर्स्ट टाइम था।
अठा एटीन में ग्रेजुएशन मेरा हुआ नहीं था ना, यूनिवर्सिटी लोग उन्नीस में रिजल्ट दिए ना, तो उन्नीस के लिए, हाँ, तो उन्नीस का ही, उन्नीस के लिए ही एलिजिबल थे सर हम, तो इस वजह से।
अच्छा, मगध यूनिवर्सिटी भी रोल की, हाँ ठीक है। अच्छा, तो उन्नीस में पहला ही ये था, और उसमें पीटी में मार्क्स कितना था मोना आपका?
यस सर। पीटी में वन ट्वेंटी के लगभग था सर,
वन ट्वेंटी था मार्क्स, ठीक है। और आ, हाँ, और ये इंग्लिश में कितना नंबर था मेंस का?
आउट ऑफ टू हंड्रेड। पीटी का वन ट्वेंटी था, तो थोड़ा दिमाग में आया कि इतना से नहीं बनेगा, तो इंग्लिश में लॉकडाउन में खूब पढ़ाई कर लिए सर।
हम्म, अच्छा।
और चूंकि मेरा दरोगा का रिजल्ट भी नहीं हुआ तो हम बहुत रोए थे <laughs> कि मेरा कोई गलती भी नहीं है, मेरा रिजल्ट नहीं हुआ।
अच्छा, ये बिहार एसआई का जो रिजल्ट।
यस सर।
अच्छा, आपकी बैच की वो नंदिनी क्या हुआ था, ज्योति का हुआ था।
ज्योति और नंदिनी, हाँ,
चलिए, तो बहुत टेंशन हुआ होगा।
तो बहुत बहुत रोए थे। तो वही होता है ना, एक बार गिरने के बाद इंसान संभलता है, तो वो चीज़ तो फिर बहुत पढ़ाई की है, तो वन नाइन्टी किए आउट ऑफ टू हंड्रेड।
हाँ हाँ, वन नाइन्टी टू हंड्रेड, वाह क्या बात है। तो शायद मतलब मुझे नहीं लगता कि इतना मार्क्स बहुत कम ही को होगा। जो दिल्ली एसआई में कितने लोगों का हुआ है, आप रिजल्ट देखे होंगे तो शायद ऐड होगा अढ़ाई सौ लोगों दिल्ली एसआई में
जी सर। और अढ़ाई सौ ऑलमोस्ट गर्ल्स, हाँ, क्योंकि गर्ल्स की कट ऑफ और बॉयज़ की कट ऑफ अलग जाती है, और गर्ल्स गर्ल्स में अढ़ाई सौ सीट थे, और ऑल ओवर तो शायद सत्ताईस सौ या फिर पच्चीस सौ समथिंग था।
बस का। अच्छा। अच्छा, और बिहार से?
बिहार से सर अ, अ, जितना भी डीपी दिल्ली पुलिस के लिए सिलेक्शन हुआ है, उसमें से बिहार से एक लड़की है नालंदा की, और उसके बाद अ, कोई है तो हम है।
अच्छा, हाँ। हाँ,
और रैंक मेरा ऑल ओवर इंडिया में थ्री हंड्रेड है, और गर्ल्स में देखा जाए तो अढ़ाई सौ लड़कियों में उन्नीस, उन्नीस या बीस होगा।
क्या बात है। <laughs> उन्हीं, वाह बहुत अच्छा।
देखिए कुछ छात्र भी बैठे हुए हैं, उनका आवाज़ शायद आप तक नहीं जा पा रहा, लेकिन तालियों की गड़गड़ाहट <laughs> काफ़ी है। खैर ना ये आ, बहुत सारी बातें हैं। विशेष मैं कभी कभी चाहूँगा कि आपके अभिभावक भी जुड़े क्लास में आएँ। वैसे मैं तत्काल ये कर रहा था कि कल से क्लासेस शुरू होने वाले हैं यहाँ पे।
जी सर।
ऑफलाइन का बहुत सारा दिक्कत चल रहा है। आप कहाँ तक मानती हैं कि सेल्फ स्टडी, क्योंकि अच्छा आपने आ, मैं ये बात आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि कब कब आपने ग्रुपिंग कब शुरू किया? आपने पढ़ाई जो सेल्फ स्टडी का है वो पूरा सिलेबस ख़त्म करने के बाद किया या फिर आ, सेट लगाना शुरू कर दिया था? बहुत बच्चों को ये कंफ्यूजन होता है कि सेट शुरू कब करना चाहिए, सेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, सेल्फ स्टडी करना या ऑनलाइन करना चाहिए, ऑफलाइन मारना चाहिए क्या? ये तमाम बातों को थोड़ा सा समझाइए।
जी सर, अ, सबसे पहले तो जब हम क्लास कर ही रहे थे तो अ, घर में हम सेट प्रैक्टिस स्टार्ट किए थे सर, बस इस वजह से कि डायरेक्ट हम किसी जगह पे जाते हैं और इतने सारे स्टूडेंट्स के बीच में बैठते हैं, मेरा ख़राब नंबर आएगा, कहीं हम हतोत्साहित ना हो जाए, इस वजह से हम घर पे कुछ कुछ प्रैक्टिस स्टार्ट किए थे।
हम्म। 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 हम्म, हाँ, डिप्रेशन हो जाए, हाँ।
जैसे रीजनिंग का क्लास नहीं किए थे तो रीजनिंग उसी से सीखे थे, जो जो नहीं बनता था वो सब बनाते थे। फिर उसके बाद यहीं पर सेट्स प्रैक्टिस स्टार्ट हुआ था। अ, बहुत रिक्वेस्ट किए थे सर आपसे कि सर नूतन नगर में कीजिए, तो आप बोले कि नहीं सेट प्रैक्टिस वहीं पे होता है, तो हम लोग वहाँ पर भी किए थे सर, यहाँ पर भी किए थे।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
और सेट बहुत ज़्यादा मैटर करता है, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, मार्क्स जैसा भी आता है उस हिसाब से अपने आप को इवेलुएट कर पाते हैं सर हम लोग।
अच्छा। अच्छा, ये कहीं ऐसा नहीं होता है कि आप शुरुआत की होंगी तो मार्क्स बहुत ख़राब आ रहे होंगे तो
जी सर, हम अ, खुद जब यहाँ पर सेट पहले स्टार्ट किए थे तो 200 में लगता है 85 आया होगा, आपके रिकॉर्ड में होगा सर।
अच्छा।
<laughs> 85 मार्क्स आया था सर सबसे पहला सेट में।
हाँ, मैं मैं बता दूं, हर दिन का रिकॉर्ड होता था कि कितना नंबर कौन ला रहा है, ये मेरे इंस्टीट्यूट।
हाँ, फिर धीरे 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 हम यहीं पर टॉप करने लगे थे सर, सेट में ही। मनोज भैया सेट का सॉल्यूशन करवाते थे, उससे टॉप करने लगे थे एक आध सेट में, तो फिर थोड़ा सा
अरे वाह, हौसला हुआ।
जी सर।
चलिए मोना, ये इंस्टीट्यूशन भी सदा ऐसे छात्रों का हमेशा से आभारी रहता है, क्योंकि बहुत छात्र मेरे पास आते हैं, बहुत कम में वो चीज़ जाग पाता है जो सचमुच हम जगाना चाहते हैं। बहुत बच्चे इतना डिप्रेस हो जाते हैं, खास करके इस समय इस तरह का माहौल है अभी उन्नीस के बाद, देखिए बीस में भी लॉकडाउन और उसके बाद अभी भी बच्चों का डिस्टर्ब चल रहा है। नए बच्चे जो आ रहे हैं उनके लिए आप क्या बताना चाहेंगे कि इस तरह की स्थिति में कैसे कंटिन्यू करें, ऑनलाइन से या ऑफलाइन से कैसे इस चीज़ को हैंडल करें, क्योंकि बहुत बच्चों को दिक्कत हो रहा है अभी, शायद आगे में लॉकडाउन ना हो, ठीक है, क्योंकि इस बार एक ही महीना का लॉकडाउन हुआ है, तो बच्चों को जो Gaya स्तर के बच्चे हैं उनको कैसे मेहनत करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर के बच्चे आपके क्लास में भी बहुत बच्चे ऐसे आए होंगे जिनको बेसिक का बहुत ज़्यादा दिक्कत रहता है, ग्रामीण परिवेश से आते हैं बहुत बच्चे। तो क्या बिहार बोर्ड से, जैसा कि आपने बताया कि मैं बिहार बोर्ड से ही हूँ और इंग्लिश में भाई बेहतर रैंक ले आकर लेकर आए हैं, लड़कियों में आपका तेरहवां उन्नीसवां रैंक है पूरे बिहार,
उन्नीस रैंक। नहीं, इंग्लिश में ही नहीं, पूरा ऑल ओवर के लिए।
पूरा ऑल ओवर इंडिया, पूरा मेंस में, मतलब पूरा रिजल्ट में आपका उन्नीसवां रैंक है, जैसा कि बता रहे थे गर्ल्स में आपका उन्नीसवां रैंक है।
और इंग्लिश में तो मेरा नंबर बहुत अच्छा। हाँ हाँ हाँ, गर्ल्स में, गर्ल्स और ऑल ओवर ऐसे तीन सौ।
हाँ, तो बहुत मैटर करता है ये। तो जो बिहार बोर्ड से हैं और इस तरह से रैंक लाने के लिए बच्चे क्या करें, कैसे पढ़ाई करें, नए जूनियर जो हैं आपके लिए?
सबसे पहले तो सबसे पहले तो माहौल, माहौल बहुत ज़्यादा मैटर करता है सर।
हम्म, हम्म,
आपके दोस्त, आपके शिक्षक, तो माहौल ऐसा बनाइए कि लोग आ, आप उनसे कंपेयर कीजिए कि, कि हाँ उसका इतना है, वो इतना मैथ बनाता है, उसका इतना सही हो रहा है, तो हम भी थोड़ा अच्छा करें।
हम्म, हम्म,
अब अ, माहौल में ही मतलब दोस्त लोग ही रहेगा वैसा वैसा जो हमेशा पार्टी कर रहा है, ये कर रहा है, तो वो, वो सब अ, भटका देता है सर।
हम्म, हम्म, मैटर करता है, मैटर मैटर करता है उसे।
और हम खुद भटके थे <laughs> कई बार, अ, मतलब दोस्त लोग पार्टी कर रही है तो हम भी चल जाते थे।
हाँ,
तो फिर अ, नहीं, फिर हम संभलते थे कि नहीं मेरे पास इतना पैसा नहीं है <laughs> कि हम उड़ाते रहेंगे।
हम्म।
हम खुद यहाँ इंस्टीट्यूट में आए थे तो हम अपना फी कम करवाए थे सर आपसे।
कम ही कर दिए थे, ऐसा होता नहीं है। <laughs> अभी स्थिति स्थिति टीचरों का बहुत खराब चल रहा है, जितना हो सके आप लोग मदद करें शिक्षकों का, कहीं भी पढ़ते हो आप, क्योंकि बड़ा खराब दौर से गुजर रहा है ये शिक्षक वर्ग, ना ही कुछ बोल पाता है <laughs> कुछ कह पाता है, तो ठीक है।
जी सर, जी सर।
आ, आ, तो नए बच्चों को किस तरह से, जैसे नया बच्चा का दिक्कत क्या है कि वो कंटिन्यूटी मेंटेन नहीं करता है और बहुत
नहीं, रेगुलरिटी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सर। अ, अगर आप किसी चीज़ के अ, मतलब आज दिन भर का सिलेबस बनाए हैं तो वो सिलेबस आपको कंप्लीट करना है। अ, क्योंकि हम लॉकडाउन में इसी तरह से पढ़ते थे सर। सिलेबस बना लिए।
डेली का टारगेट करते
हाँ, मेरा रनिंग भी था सर, तो हम रनिंग भी करते थे और थके रहते थे, सोने का <laughs> मन करता था, नहीं सोते थे क्योंकि मेंस भी था और बिहार दरोगा का फिजिकल भी था।
हाँ,
हमको तो लगा था कि मेरा हो जाएगा, लेकिन कुछ साइन वगैरह छूट गया था, इस वजह से मेंस में नहीं हुआ।
बिहार दरोगा का भी,
ये सर, इस बार भी पीटी हो गया है अभी मेंस।
यानी कि इस बार आपका एनटीपीसी भी हुआ है, बिहार दरोगा का पीटी भी हुआ है, तमाम रिजल्ट आपका हो रहा है।
जी सर, एनटीपीसी भी यस सर।
ठीक है, तो अब एग्ज़ाम आगे का क्या टारगेट है, क्या आप आगे करना चाहिए? अब तो ये सब सारे रैंक वाले को पार कर गई हैं, ठीक है, सीधा आप बढ़िया पोस्ट ज्वाइन कर रही हैं, तो आगे क्या करने का विचार है?
सर आगे अ, अ, या तो फिर यूपीएससी, बीपीएससी या फिर असिस्टेंट कमांडेंट, कुछ अच्छा करने का सोच रहे हैं सर।
अच्छा, वेरी गुड। चलिए, शुभकामनाएं आपको, आप अपने मंजिल तय करें और मुझे भी पूरा विश्वास है कि आप आगे ज़रूर बेहतर करेंगे। और सभी इंस्टीट्यूशन के सभी छात्रों की तरफ से आपको बधाई, और सभी लोगों को आ, सीखना है इन चीज़ों से कि वो दिन दूर नहीं है जब आप भी मेरे साथ इस तरह से एक दिन बात करेंगे। मुझे पूरा भरोसा रहता है आप पर और मुझे खुद पर कि मैं जिस तरह से आपको गाइड कर रहा हूँ, अगर सचमुच उस डायरेक्शन में चलते रहे आप, तो यकीन मानिए आप भी रिजल्ट हैं हमारे, आपको भी एक दिन मेरे साथ ऐसे आना है। धन्यवाद, धन्यवाद मोना। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।